दिपक बाबरिया जी, PCC प्रेसिडेंट, कमल नाथ जी, जोतिर अधित्या सिंद्या जी, दिगविजे सिंग जी, सुरेश पचोरी जी, अजे सिंग जी, स्टेट पे बैठे, कॉंग्रेस पार्टी के सीनियर नेता, कॉंग्रेस के कारे करता, भाईों और बहनो, किसानों, शहीद किसानों के जो परिवार आए, आप सबका यहाँ दिल से बहुत-बहुत स्वागत, गर्मी में आप आए हैं, इसके लिए दिल से बहुत-बहुत धन्य एक साल पहले यहां मध्या प्रदेश की सरकार ने किसानों पर आक्रमन किया किसानों पर गोली चलाई किसानों को मारा किसानों को मारा पूरे देश में आज किसान अपना हक मांग रहा है चला रहा है आतम हत्या कर रहा है और यह जो परिवार आज यहां आए है यह उसके एक चिन है एक निशान है चाहे वो नरेंद्र मोधी जी की सरकार हो चाहे वो शिवराज जी की सरकार हो चाहे वो किसी भी बीजेपी की सरकार हो उन सरकारों के दिल में हिंदुस्तान के किसान के लिए इतनी सी जगा नहीं है यह सच्चाई है द्वाइ लाग करोर रुप्या हिंदुस्तान के पंद्रा सबसे बड़े उद्योग पतियों का माव किया जा सकता है मगर हिंदुस्तान के करोणों किसानों का एक रुप्या नहीं माव किया जा सकता है दिन भर दिन भर चीफ मिनिस्टर और प्रदान मंत्री बाशन देते हैं रोजगार की बात करते हैं किसानों की पूजा करते हैं अलग-अलग चीज़ों के बारे में बोलते हैं मगर जब किसान कड़ा होता है कहता है हमें सही दाम चाहिए हमारा कर्जा माफ कीजिये हमारे साथ खड़े होए तो नरेंद्र मोधी जी और मध्यप्रदेश के चीफ मिनिस्टर कहते हैं हमारे पास आपके लिए कोई समय नहीं है हमें और कुछ करना है हम आपकी बात नहीं सुनने वाले हैं आपको जो बोलना आप बोलो हमें कुछ और करना है आप याद कीजिये यूपिये की सरकार थी किसान हमारे पास आए किसानों ने हिंदुस्तान के किसान का डेलेगेशन आया और उन्होंने हमसे कहा देखिए अमीर वियक्ती होता है बैंक के दर्वाजे उसके लिए खुले होते हैं रेड कार्पेट होता है सीधा अंदर जाता है कहता है मुझे लोन चाहिए हमारे लिए दर्वाजा बंद है आपने हमसे कहा कि हमारा आप कर्जा माफ कीजिये और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दस दिन के अंदर बारा दिन नहीं लगे दस दिन के अंदर UPA की सरकार ने सत्तर हजार क्रोर रुपए आपका कर्जा माफ करके दे दिया और मैं स्टेट से इन परिवारों को और हिंदुस्तान के किसानों को बताना चाहता हूँ कमलनाज जी यहां बेटे हैं सिंद्या जी बेटे हैं कॉंग्रेस पार्टी के नेता बेटे हैं मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ इस स्टेट से जिस दिन मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी उसके बाद आप दस दिन गिनना और दस दिन के अंदर गैरंटी करके कह रहा हूँ यहां पे आपका कर्जम आप हो जाएगा ग्यारा दिन नहीं लगेंगे दस दिन के अंदर कर्जम आप हो जाएगा और दूसरी बात कहना चाहता हूँ यह जो यहां किसान के परिवार आए है यह जो यहां किसान के परिवार आए है मैं आपको कहना चाहता हूँ और खास तोर से उस महिला से कहना चाहता हूँ जैसे आज मेरी बात हुई जैसे ही यहां कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी दस दिन के अंदर आपको नियाय मिलेगा और जिन लोगों ने आप पे गोली चलाई है उनके खिलाफ हम कारवाई करके दिखाएंगे हिंदुस्तान के किसान ने इस देश को खड़ा किया है अगर आज इस देश में सब लोग खाना खाते हैं भोजन मिलता है तो कोई बड़े उद्योग पतियों ने ये काम नहीं किया है ये काम हिंदुस्तान के किसानों ने हिंदुस्तान के मज़़ूरों ने और उनके परिवारों ने किया है और अगर हम हिंदुस्तान के किसानों की रक्षा नहीं कर सकते हैं तो हमारी सरकारों का कोई मतलम नहीं है पहला काम हिंदुस्तान के किसानों की रक्षा हिंदुस्तान के किसानों की परिवारों की रक्षा करने का है अभी मुझे बता गया है कि 1200 किसानों ने मद्यप्रदेश में आतम हत्या की है एक के बाद एक, एक के बाद एक, मन्सौर के किसान, मध्यप्रदेश के किसान आतम हतिया कर रहे हैं आप मैं आपने सवाल पूछना चाहता हूँ 1200 किसानों ने आतम हतिया की क्या हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों ने लाकों करोड का एंपिय है डाई लाक करोड रुपे नरेंद्र मोधी जिने स्वायम उनको दिया क्या इन लोगों के परिवारों में किसी ने आतम हतिया की एक व्यक्ति ने आतम हतिया ने की किसान पर कर्ज होता है किसान को बताया जाता है जाओ आतम हतिया करो हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों कर कर्ज होता है लाकों करोर रुपए का इंपिय होता है सरकार कहती है आईए आपका नाम विजमालिया है आईए हम आपसे सौधा करते हैं आपने नो हजार करोर रुपए चोरी किया लेओ पाच हजार करोर रुपए और आपका नाम ललि 30,000 क्रोर रुपए लो भाग जाओ ना सदा होगी ना आतम हत्या होगी 30,000 क्रोर रुपए नीरभ मोधी के जेब में जाएंगे मेहुल चोकसी का नाम सुना आपने नरेंद्र मोधी जी मेहुल चोकसी को बता क्या कहते है मेहुल भाई मेहुल चोकसी नहीं मेहुल भाई नीरभ भाई नीरभ मोधी नहीं नीरभ भाई नीरभ भाई को और मेहुल भाई को नरेंद्र मोधी जी ने 30,000 क्रोर रुपए दिया 30,000 क्रोर रुपए के साथ आप मद्यव प्रदेश के हर किसान का दो बार कर्जा माफ कर सकते हो पूरे देश के युवाओं ने नरेंद्र मोदी जी पे भरोसा किया और आज मुझे बहुत खुशी है कि इस भीड में युवा कड़े हैं हजारों लाखों युवा कड़े हैं और मैं आपको कहना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी ने किसानों से जरूर धोका किया उन्होंने किसानों को जरूर कहा था कि हम आपको सही दाम दिलवाएंगे किसान भाईयों से पूछना चाहता हूँ लसन का क्या दाम मिलता है नए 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 तीक से बोलो, कितने रुपे हैं? ये, दोसो, कॉंग्रेस पार्टी UPA की सरकार में आपको लस्टन का क्या दाम मिलता था? सोया बीन का आपको क्या दाम मिलता है कॉंग्रेस पार्टी यू पीए सरकार में आपको क्या दाम मिलता था नरेंद्र मोधी जी ने किसानों को जूट बोला मगर सबसे बड़ा धोका देश के खिलाफ और हिंदुस्तान के युवाओं से इन्हों ने किया आप सबसे इन्हों ने कहा था कि आपको दो करोर युवाओं को हर साल रोजगार देंगे आपको ये भी कहा था कि हर युवा को पंद्रा लाक रुपए बैंक अकाउंट में डालेंगे याद है या भूल गए? नहीं सुनाई नहीं दिया याद है या भूल गए? पंद्रा लाख रुपए और दो करोर युवाओं को रोजगात अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ पंद्रा लाख छोड़ो इस बीड में किसी युवा को नरेंद्र मोधी जी ने पाच रुपए दिये इस बीड में कोई एक व्यक्ति है जो कह सकता है हाँ मुझे नरेंद्र मोधी जी ने रोजगार दिया जहां भी आप देखो Made in China Made in China, Made in China, Made in China हमारे प्रधान मंत्री गुझरात में चाइना के राश्टरपती के साथ जूला जूलते है मोधी जी के जेब में टेलेफोन टेलेफोन के पीछे लिखा हुआ है Made in China मोधी जी अपना SMS उससे मारते है महीने बाद राश्टरपती चाइना का राश्टरपती बापे जाता है कहता है चलो भाईया ढोक्लाम में मैं अपनी फोज भेजना चाहता हूं चाहिना की सेना ढोक्लाम में घुष्टी है नरेंद्र मोधी जी के मुझ से एक शब नहीं निकलता चूने ही बोलते है और हिंदुस्तान का यह भटकता रहता है उसको यह नहीं मालूम कि कल क्या होगा माता पिता को कहते हैं माता पिता को कहते हैं सुनो सुनो माता पिता को कहते हैं देखो तुम्हें हम साही दाम नहीं देंगे तुम्हें हम करज़ा माफ नहीं करेंगे तुम से हम भीमा लेंगे और तुम्हें फाइदा नहीं देंगे और बच्चों से कहते हैं तुम्हें हम रोजगार नहीं देंगे तुम जाओ शेहरों में जाओ सरकों में सो और मजदूरी करो और हिंदुस्तान की सब दुकानों में Made in China, Made in China, Made in China, Made in China ये है शिवराज और नरेंद्र मोधी का हिंदुस्तान कमलनाच जी की, सिंद्या जी की सोच दूसरी है हम चाहते हैं कि किसान को आदर मिले किसान को खून पसीने का अपने काम का फाइदा मिले उसकी इज़त हो और किसान के बच्चों को शिक्षा मिले और सबसे जरूरी नमबर वन रोजगार मिले मेरा सपना है कि आज से पाथ साल साथ बाद जब हम यहां आएं और हम अपने फोन को देखे यहां फोन पे लिखा हो मेड इन मनसौर और यह काम मैं आपको बता रहा हूँ यह काम नरेंद्र मोदी और शिवराज नहीं कर सकते हैं यह काम कमलनात और सिंधिया कर सकते हैं और करके दिखाएंगे हम आपसे खोकले वाइदे नहीं करेंगे अपना टाइम यहां जाह कर रहे हो यहां पे चाहिए मैं हूँ कमलनाची हो सिंधिया जी हो हम आपको जूट नहीं बोलेंगे हम आपको सचाई बोलेंगे क्योंकि हम आपका आदर करते हैं और हम आपकी शक्ति को पहचानते हैं और हम आपसे अपनी मन की बात भी नहीं करेंगे हम आपकी मन की बात सुनेंगे और आपकी मन की बात की सरकार हम बनाएंगे तो मैं आपसे दो तीन चीज़ें कहना चाहता हूँ सबसे पहले जो मैंने कहा दस दिन के अंदर आपका किसानों का करजा माफ करके मैं गैरंटी कर रहा हूँ चाहे कुछ भी हो जाए दस दिन के अंदर मद्यप्रदेश के किसानों का करजा माफ होगा जो आपने पिछले पंदरा सालों में सहा है जो आपका अपमान हुआ है उसके लिए आपको हमें मदद करनी है आपका करजा माफ हम करके दिखाएंगे दूसरी बात आज आप मंडी में जाते हो आपको चेक मिलता है, फिर आप बैंक में जाते हो और आपसे रिश्वत मांगी जाती है 15% आपसे शिवराज जोहान जी लेते हैं, उनकी सरकार लेती है हम आपको डाइरेक्ट मंडी में पैसा देंगे, सीधा मगर हम वहाँ नहीं रुखना चाहते हैं हम प्रदेश का नक्षा बदलना चाहते हैं हम आपको सिरफ मंडी में पैसा नहीं देना चाहते हैं हम आपकी जिन्दगी बदलना चाहते हैं मध्यप्रदेश के हर डिस्ट्रिक्ट में कुछ ना कुछ बनता है, कुछ ना कुछ उगाय जाता है यहाँ पे सोयबीन, यहाँ पे लसन, कहीं हो टमाटर, कहीं आलू, कहीं गन्ना अफीम आप आपको आज, आप आज माल बंडी में बेचते हो आपको चेक मिलता है आपके जेब में से 15% लिया जाता है Congress Party की सरकार हाएगी, हर डिस्ट्रिक्ट में और आप अच्छे तरह सुनिये हर डिस्ट्रिक्ट में हम किसानों के खेद के पास Food Processing Unit लगा देंगे हर डिस्ट्रिक्ट में किसान डारेक्ट अपना माल सीदा अपना माल फैक्टरी में जाके बेचेगा आपके जेब में से शिवराज जी एक रुपिया नहीं ले पाएगा और जो फाइदा आपकी मेहनत का आपको मिलना चाहिए वो हम आपको देंगे पूरी मद्यप्रदेश में हम फूर्ट जेन बनाएंगे आपके खेत को सडक से शेहरों से जोड़ेंगे कि आपका माल सीधा फैक्टरी में जाए और फैक्टरी से माल सीधा शेहर में बिके और आपके जेब में सीधा पैसा आए और जो हम फूर्ट चेन बनाएंगे और जो हम fruit processing plants बनाएंगे उन फैक्टरियों में उन plants में हम मध्यप्रदेश के किसानों के बेटे और बेटियों को रोजगार देंगे और चाइना से चाइना से हम competition करके दिखाएंगे मनसौर के युवाव में कोई कमी नहीं है मैं आपको बता रहा हूँ आज आप यहां लस्टन उगाते हो ना दस साल के अंदर चाइना की राज़दानी बेजिंग में हम उनको मनसौर का लस्टन किलाएंगे यह हम कर सकते हैं मगर यह कैसे होगा यह आपकी शक्ति के साथ होगा अगर हम यहां आएं और हम आपसे जूट बोलें कि वही आप 15 लाग कर देंगे यह कर देंगे वो कर देंगे दो करोड युवां को रोज़गार देंगे यह काम नहीं होने वाला है मैंने आपको आज यहां बताया है हम आपको रोज़गार कैसे देंगे हमने मैंने आपको रास्ता दिखाया है मैंने आपको कहा है कि हम किसानों को गैरंटी करके गैरंटी करके हम उनका करदा माफ करेंगे और हमारा रेकोर्ड है सत्तर हजार करोर रुपए हमने करदा माफ किया है करनाटक की सरकार ने करदा माफ किया पंजाब की सरकार ने करदा माफ किया और मैं आपको बताना चाहता हूँ मैंने सिद्वरमयाजी से और मोदी जी से यह बात की मैं स्वायम गया और मैंने उनसे कहा देखिए मैं एक ही बार गया हूँ लोग मेरे बार में कहते हैं किसानों के लिए लड़ता है सही है मैं एक ही बार नरेंद्र मोधी जी के ऑफिस में गया हूँ और मैं किसानों की बात लेके गया थू मध्य प्रदेश के किसानों की बाद, उत्तर प्रदेश के किसानों की बाद, करनाटर की किसानों की बाद और मैंने नरेंद मोधी जी से कहा, मोधी जी, आपने डाई लाग करोर रुपए पंद्रा लोगों का माफ किया है डाई लाग करोर रुपए पंद्रा लाग का 35,000 क्रोर रुपए में पूरे देश में हमने मन्रेगा चलाई आपने 2,500,000 रुपए 15 लोगों का माफ किया है मेरे साथ हिंदुस्तान के करोडों किसान कड़े है मैं उनकी आवाज लेकर आपके आफिस में आया हूँ आपके सामने कड़ा हूँ करोडों किसानों ने मुझे भेजा है लाकों ने आतम हत्या की है मैं उनकी आवाज आप तक पोचाया हूँ मैं उनकी आवाज आप तक लेया हूँ उनकी आवाज आप तक नहीं पहुंच रही है मगर उनकी दिल की वाज में लाया हूँ पाँच मिनट आप मेरी बात सुनिए नहीं पड़े लिखे हैं पड़े लिखे हैं मगर सही बात नहीं पड़े है पड़ाई गल्ट है, RSS की पड़ाई है उनके दिल में क्रोट डाल रखा है गुस्ता डाल रखा है, नफरत डाल रखी है हमारी पड़ाई दूसरी है कमलनाज जी की, सिंद्या जी की, मेरी प्यार, प्यार की पड़ाई है हम सब को जोडते हैं कहर में वापस जाना चाता हूँ मैं नरेंद्र मोधी जी के आफस में गया, मैंने कहा देखो, नरेंद्र मोधी जी, मैं किसानों की दिल की आवाज लाया हूँ, यह जो महिला जिस से आज मैं मिला, जिसको चीफ मिनिस्टर ने कहा, कि आपके बेटे की लाज के लिए हमने आपको एक करोर रुपए दिया है, औ इनकी आवाज लाया हूँ और इनकी आवाज कह रही है नरेंद्र मोदी जी आपके सामने हाथ जोड़कर इनकी आवाज कह रही है कि आप इनका भी कर्जा माप करूँ नहीं सुनो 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 मैंने उनसे बोला नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्तान के हर किसान की आवाज है इस आवाज को आप सुनिए अब नरेंद्र मोदी जी का जवाब सुनो मज़ेदार जवाब सुनो एक तरफ में बैठा हूं कॉंग्रेस पार्टी के लोग अमरिंदर सिंग जी दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी जी न वो जो लाल वर्दी पहनते ना देखें आपने वो सुट वाले वो खड़ें जवाब यह था जवाब मतलब हिंदुस्तान की जो किसान की आवाज है करोणों किसान की आवाज उस आवाज को नरेंद्र मोधी जी ने पाँच शब भी नहीं दिये बड़े बड़े उद्योग पदी आते हैं घंटो बाशन चलता है सूट बूट पहेंड कर मीटिंग होती है बड़े बड़े बाशन होते है मगर किसानों की आवाज के लिए नरेंद्र मोधी जी के पास एक शब नहीं है फिर मैंने अमरिंदर चिंग जी को फोन किया सिदर अमया जी को फोन किया मैंने कहा अमरिंदर सिंग जी सिदर अमया जी क्या लगता है नरेंद्र मोधी जी ने किसानों की किसानों की आवाज का जवाब तक नहीं दिया क्या हमारे चीफ मिनिस्कर किसानों की आवाज का जवाब दे सकते हैं हाँ या ना मैं बताता हूँ दस दिन मैंने उनसे कहा आप मुझे दस दिन में बता देना दस दिन के अंदर पहले सिद्धर महिया जी का फोन आया कहा करनाटका की सरकार करनाटक के सब किसानों का कर्जा माफ करने जा रही है हम दस दिन के अंदर ये काम कर रहे है और उसी के बाद पंजाब की सरकार ने ये काम किया तो हम आपकी आवाज सुनते हैं हम आपको अपनी मन की बात नहीं बताना चाहते हैं हम आपका दर्द आपकी मन की बात सुनना चाहते हैं और हमारे सामने सिर्फ दो लक्षें एक हिंदुस्तान की किसान की रक्षा और दूसरा हिंदुस्तान के युवाओं का रोजगार हम यही दो चीजों पर अपनी पूरी शक्ति लगा देंगे और मद्यप्रदेश को बदल डालेंगे पर नगes That You are के के यहां अए और कॉंग्रेस पार्टी के हमारे शिपाई खड़े हैं बहुत सरे लोग मुझे दिख रहे हैं युवा दिख रहे मैं आपसे कहना चाहता हूं आपको महसूस हो गया होगा कि अब कॉंग्रेस पार्टी एक होकर कॉंग्रेस पार्टी टीम बन कर चुनाव लड़ रही है अब आपको मैसूस होगा कि सब के सब मिलकर एक साथ आगे बढ़ रहे हैं आप हमारे सिपाई हो आप पोलिंग बूट पे लड़ते हो आप अपना खून पसीना पार्टी को देते हो मेरी जिम्मेदारी सबसे पहले हिंदुस्तान की जनता और दूसरे नंबर पे कॉंग्रेस के कारे करता पर है तीसरे नंबर पे कॉंग्रेस पार्टी के नेता पहले देश की जनता नमबर दो पे कॉंग्रेस का कारे करता और तीसरा कॉंग्रेस का नेता तो मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ कि जैसे ही यहां कॉंग्रेस पार्टी के सरकार आएगी जो आपने पिछले पंदरा साल सहा जो आपके साथ बीजेपी, आरेसेस और शिवराज चोहान जी ने किया हम आपको नहीं बूलेंगे जो सरकार बनेगी उसमें कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता की पहली जगे होगी ये बात आप मत बूलिए अब आप जाईए मध्यप्रदेश को बताईए कि मध्यप्रदेश के किसान के साथ मध्यप्रदेश की सरकार ने क्या किया आप बताईए कि मध्यप्रदेश के युवाओं को शिवराज जी ने और नरेंद्र मोधी जी ने किस ब्रकार धोका दिया आप बताईए व्यापम में कितने युवाओं का भविश्य शिवराज चोहान जी ने उनके परिवार ने और RSS और BJP के लोगों ने मध्यप्रदेश के युवाओं से चुराया ये बात आप जाके बताइएब बताइए कि इलाज के लिए मध्यप्रदेश में युवाओं को माताओं को लाको रुपे की सर्कार ने मुफ्ट में दवाई देने का काम किया था आप बताईए कि जहां भी कॉंग्रेस पार्टी होती हैं, हम शिक्सा और स्वास को प्राइबटाइज नहीं करते हैं, हम शिक्सा और स्वास कम से कम दाम में दिलवाते हैं, हम किसान की रक्षा करते हैं, आप इन बातों को मध्यप्रदेश के लोगों को बताईए, और जो हमा यहारे नेता यहां बेटे हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपका काम मध्यप्रदेश की जनता के घरों में, गाउं में, शेहरों में, सडकों में जाने का है, मैं चाहता हूँ कि आप सब सडकों पे उत्रें, गाउं में, इधर देखके कह रहा हूँ में, क्योंकि जो भी जनता के पास जाएगा, जो भी जनता के साथ मिलेगा, जो भी मध्यप्रदेश की मट्टी पर चलेगा, मट्टी से मिलेगा, उसी के लिए मध्यप्रदेश की अगली सरकार में जगा होगी. ये मेरा आपके लिए मद्यप्रदेश के लिए मेसेज है। युवाओं और महिलाओं से मैं कहना चाहता हूं कॉंगरेस पार्टी के दर्वाजे आपके लिए खुले हैं। आपकी जरूरत है, मध्या प्रदेश को बदलना है, कमल नाची सिंद्या जी है, सिंद्या जी युवा है, रास्ता लंबा है, आप सम हमारे साथ चलिए, सच्चाई के साथ चलिए, जूटे वाइदों को भूल जाईए, अपनी शक्ती को पैचानिए, और एक साथ हम इस जे जवन जे जवन जे जवन आधनी साथियों मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि राहूल गांदी जी जिस तरीके से